कितमें active distributor है, आपका income directly proportional है, आपके कितमे number of active distributor है, distributor नहीं, active distributor, और active distributor का मतलब क्या होता है, active distributor का मतलब होता है, जो daily at least one plan presentation करता हो, at least one plan presentation per day, उसको हम active बोलें, जो daily market में जाके sale करता हो, और ये जो active distributor की जर्मी है, उसमें पहले joining करने के बाद, तुरत आपको उनको goal setting करनी चाहिए, और goal setting के लिए क्या है हमारे पास, life scenario, तो जब भी कोई बंदा नया join होता है आपके team में, तो सबसे पहला काम होना चाहिए, उनका life scenario भरने का, और life scenario भरने के बाद, उनको training देना है, उनको coaching करना है, training यदि, आपको लगता है कि आप इतना time नहीं दे पाते हो, तो आपको company के साथ connect करना है, product training जो company organize करती है, उसके साथ connect करना है, one day seminar में भेजना है, success seminar में भेजना है, और last में duplicate करना है, duplication करना है, क्यूंकि, जब तक आप अकेले काम करोगे, तब तक आपकी team बढ़ नहीं पाएगी, जब आपके एक से दो हाथ हो जाते हैं, हमारे यहां पर बोलते हैं, यहां पर एक से दो हाथ मतलब यह नहीं है, एक से दो हाथ मतलब है, मेरा left और मेरा right, जब इनको आप, आपके जैसा बनाओ नहीं है, तब ही duplication बोलना जाएगी, तब तक duplication नहीं कहाँ जाएगी, तो हमने सबसे पहले क्या देखा था, सबसे पहले क्या देखा था, association, उसके बाद, दूसरा, coach, पहलो association, दूसरा coach, थर्ड, ती, चौथा, invest in learning, उसके बाद, objectives, objectives, goals को objectives में convert करना, और last क्या देखा था, number of active distributor, याने एन, और ये सारे word मिला के बनता है, action, सिर्फ बोलने से कुछ नहीं होगा, action करना पड़ेगा, बोलने से कुछ नहीं होगा, action करना पड़ेगा, एक्शन करने के लिए मैं आज, इस शुबगड़ी पे, third anniversary के शुबगड़ी पे, एक blockbuster movie का, मुहरत करते हैं, एक blockbuster movie का मुहरत करते हैं, जो की fourth anniversary में, इसी stage पे, इस से बड़े stage पे, हम इसको release करेंगे, क्या वेजिए,